मंगोल समराजी को उसकी उचायों तक ले जाने वाला चंगेज खान दुनिया का सबसे बड़ा विजय था इसने अपने मृत्यों से पूर भी बोगदाई खान को अपना उत्रधिकारी न्यूगत कर लिया था बाद में उसके पोतों ने इस समराजी को चार खानतानों में भाड़ दिया युवान राजवांस, चक्ताई खाना थे, इल्ध खान और गूल्डन होर्ड चंगेज खान के इनी पोतों में से एक था हलाकु खान इसका जनवे 1227 में मंगोलिया में हुआ था और इसकी मा का नाम सरोकतनी बेकी था इसकी मा ने हलाकु और उसके भाईों को बड़ी निपूंता से पाला था और बारिवारिक परिस्थितियों पे ऐसा नियतन रखा था कि हलाकु आगे चलकर एक बड़ा समराचे इस्ताबित कर सका 1251 में मंगो खान के नित्रितु में मंगोल राज कुमारों के सभा में ये निर्ना लिया गया कि हलाकु को पस्ची में सिया में इसमाईलियों को उचलते हुए जीत हासिल करनी चाहिए इसके बाद अगर अगर अबासी खलेफा हत्यार ना डाले तो उसकी भी इट सेट बजाती जाए हलाकु खान योजना के ताथ 1230 की सरद रितु में एक बड़ी मंगोल सिना लेकर पस्ची में इसिया के और निकल पड़ा परिनाम सरूप 1256 के अंद तक इसमाइली महल का एक बड़ा हिस्सा हलाकु के कब्चे में आ चुका था और यहां तक कि इसमाइलियों के सरदार भी मंगोलों के कैद में था आपको बताते चले कि इसमाइली सिया हत्यारों एससिन्स का एक किरो था जो सीरिया और एरान के पहाड़ों में रहा करते थे खैर इसमाइली सरदार को कैद करके मंगोलिया भेज दिया गया जहां उसे क्रेट खान के आदेश से मार दिया गया और फिर शुरू हुआ हलाकु के हाथों इसमाइली अत्यारों का नरसंगार मंगولों ने पूरे इसमाईले कुट का सफाया कर डारा था और साथ ही पर्सिया पर उनकी पूरी पकर बन गई थी इसमाईले के बाद हलाकु का अगला निसाना बगदाद सहर था दजला नदी के दोनों किनारों पर अबाद बगदाद अलीफ लैला और खलीफा हरुन रजित का सेर था बगदाद का असली नाम मदिन अतलल सलाम था यानि सांती का सेर 762 स्वी में दूसरे अबासी खलीफा अबुजाफर अलमनसूर ने राजधानी के रूप में सेर की स्थापना की थे और तबी से यहार अबासी खलीफा का घर था बताया जाता है कुन दिनों बगदाद पूरे अर्बी संस्कृति और लिखावट केंदर था दुनिया भर से विद्वान, दारसनिक, डॉक्टर और अन्डे विचारक इस व्यपारिक और संस्कृतिक विचास के केंदर में कत्र होते थे इसी क्रम में ही बहुत से अर्बी और यूनानी विद्वानों ने कई माहन गरंतों का ग्रीक से अर्बी में अनुआत किया था बहराल, नॉमबर 12.57 में हलाकु खान ने एक लाख पचाहजार की फौज के साथ बगदाद की तरफ कूच किया वहाँ पहुचकर उसने अपनी सेना को पूरवी और पस्चिमी हिस्सों में बाढ़ दिया ताकि वो सेहर से गुजरने वाली तजला न दी के दोनों किनारों से आमला कर सके हलाकु खान ने आमले से पहले अबासी खालीफाल मुस्तसिम को हाथियार डाले का लेकिन उसने मना कर गया इसके बाद खालीफा की सेना ने कुछ हाक रमको को तुखा देरा लेकिन अगली मुट भेड में ही वो हार गय 29 जनवरी 1258 में मंगोलों ने बगदाद का गेराव कर लिया और चार फरवरी तक वो सेहर के रक्षक दिवार पर कपचा जमा चुके थे अब खालीफा ने आत्यार डालने के सोची ही लेकिन मंगोलों ने बात करने से मना कर दिया और 13 फरवरी को बगदाद सहर में खुश ग मारा गया या उनका बलतकार किया गया हाल यह था कि मंगोल के ओरते सहर के किसी भी घर में गुश जाती और बगदादी मर्दों की सर उड़ा देती और किसी कि इतनी हिमत भी नहोंती कि इनका भी मुकाबला कर सके एक हपते तक चले इस कतले आम में दो सित्तास लाख लोग म किताबे थी मंगोलों ने सबी को उठाकर नदी में फेक दिया जो लोग वहां से बचकर निकल पाए उनका कहना था कि किताबों से बहती हुए स्याही से दजला का पानी काला हो गया था खालिफवाल मुस्तसिम पर क्या भी थी इस पर तो अलाग वर्णल मिलते हैं यूरोप से बाद माने वालीया तरी मार्कौ फॉलो के अनुसार उसे सोने के महल में क्याकर बृक से मरा गया था वहीवी स्वस्नि मंगोल और मुस्लिम श्रोदों के अनुसार उसे एक कालीन में लापेट लिया और उसके उपर से तब तक घोड़े दोड़ाए गय जब तक उसने दम बात करेंगे अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो इससे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब